हेलो गाइस, मैंने जैसे प्रॉमिस किया था मैं तीन multibagger stocks के बारे में जो मुझे लगते हैं कि वो multibagger stock बनने वाले हैं उनके लिए वीडियो लेके आने वाला हूं। तो मैंने पहला वीडियो बनाया था जेपी पावर में, जिसमें मुझे ऑलरेडी 110% का प्रॉफिट है। दूसरा वीडियो बनाया था मैंने एनएमडीसी पे। एनएमडीसी ने मुझे अभी तक 15% से 16% तक का रिटर्न दे दिया है और मुझे लगता है एनएमडीसी आने वाले एक दो मंथ में और अच्छे रिटर्न देने वाला है। आज का तीसरा स्टॉक जो है इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, पर पहले ही मैं बता दूं ये बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है और ये बॉटम फिशिंग करने वाला हूं मैं, तो मुझे लगता है कि ये ऊपर जाने वाला है। मैं रिस्क ले रहा हूं, बहुत ज़्यादा रिस्क ले रहा हूं, तो प्लीज़ बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है, खुद की रिसर्च करिए। अगर आपको ठीक लगे you can buy, नहीं तो लीव it. Stock का नाम है इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस। जिन लोगों को स्टॉक का नाम चाहिए था वो जा सकते हैं, बट जिन लोगों को पता करना है कि मैं क्यों बाय कर रहा हूँ इसको, तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखिए तो थोड़ी क्लियरिटी मिलेगी। तो तीन चीज़ नोट कर लीजिए। पहले ये क्यों गिरा है उसके बारे में बात करेंगे। सेकंड पॉइंट होगा हमारा कि अब इतना गिर गया ये, अब क्यों नहीं गिरेगा और अब क्यों वैल्यू बाय अपॉर्चुनिटी है। सेकंड पॉइंट ये हो गया। थर्ड पॉइंट है हमारा मैं कैसे इस स्टॉक में पोजीशंस लेना स्टार्ट करूंगा, स्टॉक बाय करना स्टार्ट करूंगा। पर उससे पहले हम कंपनी के बारे में जान लेते हैं कि कंपनी करती क्या है। तो कंपनी के नाम से ही पता पड़ गया होगा आधे लोगों को, और जिन लोगों को नहीं समझ में आया, किसी को हाउस लोन चाहिए होता है तो ये प्रोवाइड करती है कंपनी। सो फंडामेंटल्स चेक कर लेते हैं इस कंपनी के, और बहुत सारी चीज़ें मैं बताऊंगा तो पूरा वीडियो देखिए। सो, अगर इनके एएमयू देखो आप, सो ये बहुत सारे तरह तरह के लोन्स देते हैं, हाउस लोन्स, कॉर्पोरेट। मैं सिंपल वे में समझा रहा हूँ आपको कि सो हम एक एग्जांपल ले लेते हैं, इंडिया बुल हाउसिंग पे हंड्रेड रुपीज़ हैं। सो वो हंड्रेड रुपीज़ जैसे चार्ट में है कि वो कितने परसेंट देंगे, वो चार्ट में से आपको देख के समझ में आ गया होगा। सो वो हंड्रेड रुपीज़ जैसे चार्ट में दिखाया गया वैसे जाएंगे। अब सवाल आता है कि इंडिया बुल हाउसिंग के पास हंड्रेड रुपीज़ आए कहाँ से, क्योंकि ये बहुत जल्दी ग्रो हुए थे और 2017, 18, 19 में आप देखोगे तो इनका 1400 पे स्टॉक ट्रेड कर रहा था, बट फिर वो इतनी बुरी तरीके से गिरा कि अब 200 पे है। सो अब हम जान लेते हैं ये पैसे लाते कहाँ से हैं, और उसी पे ही रीज़न टिका हुआ है इस स्टॉक के गिरने का। उसका रीज़न है they had a high cost of procuring funds. अब जान लेते हैं ये कहाँ कहाँ से फंड ले रहे थे। अगर अभी का देखो तो 31% ये बैंक लोन से ले रहे हैं। stock market जैसे ही एक बॉन्ड मार्केट होती है, कॉर्पोरेट बॉन्ड अगर आपको पता हो, सो बॉन्ड मार्केट से भी ये पैसे लेते हैं। बट उससे पहले एक चीज़ और बताना चाहूँगा, अभी एक स्टेटमेंट और आई थी इनके हेड की, उन्होंने बोला है कि हम बॉन्ड मार्केट पे ज़्यादा शिफ्ट करेंगे, बॉन्ड से ज़्यादा पैसे लेंगे, ना कि हम बैंक लोन से जितना लेते हैं। सो, मैंने यही बता दिया कि मेन मेन लोन कहाँ से ले रहे हैं, ज़्यादा मैं नहीं बताऊंगा। तो सोचिए कि हंड्रेड रुपीज़ इनसे लोन लिया, फिर ये पैसा लेके ये मार्केट में जाते हैं और जिसको होम लोन चाहिए होता है उसको देते हैं, और वहाँ से जो पैसा आता है, जो भी कमीशन बनता है वो अपना लेते हैं ये, और उसके बाद बैंक लोन चुका देते हैं और जिन जिन लोगों से इन्होंने पैसे लिए हैं उनको लौटा देते हैं। अब आप लोगों को बेसिक्स पता पड़ गए हैं। अब जान लेते हैं मुझे क्यों लगता है ये वैल्यू बाइंग अपॉर्चुनिटी है। तो आप देखोगे कि करंट वैल्यू जो इस कंपनी के स्टॉक की चल रही है वो 220 है, बट मेरे प्यारे दोस्तों इसकी बुक वैल्यू देखो वो सौ रुपये ज़्यादा है, 322 पे है, मतलब 102 रुपये ज़्यादा।
सो ये स्टॉक बुक वैल्यू के पास तो जाना ही है, तो 33% तो प्रॉफिट आपका ऐसे ही होगा। अब हम और डीप जाते हैं और इस कंपनी का पी एंड एल देख लेते हैं। ये तो मैं लेटेस्ट दिखा रहा हूँ, बट अगर आप पिछला जाके देखोगे 2019 तक इन लोगों का रेवेन्यू और प्रॉफिट इतना बढ़ रहा था कि ऐसा लग रहा था कि स्पेस में ही जाके रुकेगा। और आपको पता है स्पेस इन्फिनिटी है, किसी को पता नहीं है कितना बड़ा है। सो, इससे पता लग रहा है कि कंपनी में कोई कमी नहीं थी, कंपनी को पता था कि प्रॉफिट कैसे लेके आना है 2018-19 तक। अब आप लोग पूछोगे कि 2019 के बाद इनका प्रॉफिट क्यों गिरने लगा, स्टॉक क्यों गिरने लगा, बट उससे पहले चार्ट देख लो कि जो मैं कह रहा हूँ ठीक कह रहा हूँ या नहीं। सो, आप देखोगे 2018-19 तक ये बम्पर रिटर्न दे रहा था। सो, आप चार्ट पे देखोगे 2014 से लेके 18-19 तक इस स्टॉक ने ऑलमोस्ट 800% तक के रिटर्न दिए थे। सो, मैं वो भी ड्रॉ कर देता हूँ और आप देख लीजिए कि इन्होंने ऑलमोस्ट 800% तक के रिटर्न दिए थे। सो, अच्छी साइड तो देख लिया इस स्टॉक के बारे में, अब बुरी साइड देख लेते हैं कि ये स्टॉक इतना नीचे क्यों गिरा। सो, उसका मेन रीज़न है I L and F S crisis. ये मैं आपके लिए एक आर्टिकल ढूंढ के लेके आया हूँ 2019 का ये। तो मैं सिंपल वे में समझा देता हूँ। I L and F S एक एन बी एफ सी था जो जम के मजे में झूम झूम के येस बैंक की तरह लोन दे रहा था, और इससे हमारी इंडियन बुल हाउसिंग वालों ने भी लोन लिया। I and L F C के साथ क्या होता है कि अकाउंटिंग प्रॉब्लम होने लगती है और डेप्थ प्रॉब्लम होने लगती है बहुत ज़्यादा। ऐसा समझ लो दूसरा येस बैंक था ये। तो आपने कहावत तो सुनी होगी कि खुद तो डूबे सनम दूसरों को भी ले डूबे, तो ये I L and F C डूबता है बट अपने साथ बहुत सारी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी को भी लेके जाता है। इस टाइम के सब हाउसिंग फाइनेंस की कंपनीज के चार्ट निकालो तो आप देखोगे सब पिटी थी बढ़िया तरीके से। बट अभी रुको गाइज, पिक्चर अभी बाकी है। उसके कुछ टाइम बाद आ जाता है कोविड। तो बेचारी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी सांस भी नहीं ले पाती है। कोविड आ जाता है, लॉकडाउन हो जाता है, और लॉकडाउन में कौन घर खरीद रहा है भाई, कौन लोन ले रहा है। सो, आप खुद जाके न्यूज़ देखिए कि कोविड के टाइम पे रियल एस्टेट और हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज बुरी तरीके से पिटी थी और सबसे खराब सेक्टर था ये। भाई लोगों इस टाइम पे और ज़्यादा नीचे जाता है इनका स्टॉक प्राइस। और अभी रुको, अभी भी पिक्चर बाकी है। मैं क्या बताया, ये लोन्स लेते हैं बैंक से और बॉन्ड इशू करके। अब इनके पास पैसा ही नहीं आ रहा था जो कमीशन आता था। सो, इनके पास पैसा ही नहीं था, कोई घर ही नहीं खरीद रहा था, तो कमीशन ही नहीं आ रहा था, तो कैसे बेचारे पैसे लौटाते ये लोग। तो उसकी वजह से और पिटी ये कंपनी, तो और स्टॉक्स नीचे गए इन कंपनीज के। सो, मैंने बताया कि ये बॉन्ड मार्केट से बहुत ज़्यादा पैसा ले रहे थे, तो इन्होंने 41% अपना बॉन्ड मार्केट से पैसे ले रहे थे। तो पिटती हुई कंपनी को उस टाइम कौन पैसा देता, तो इनको पैसा भी नहीं मिल रहा था, तो इन बेचारों को कहीं और से पैसा लेना पड़ा। सो, उसके लिए इनको इंटरेस्ट ज़्यादा पे करना पड़ा। लाइक एग्जाम्पल ले लेते हैं, कोई कंट्री है उसकी इकोनॉमी अच्छी चल रही है तो उसको कम रेट पे पैसे मिल जाएंगे, बट पाकिस्तान जैसी कंट्री है उनको तो ज़्यादा इंटरेस्ट रेट चुकाना पड़ेगा ना, क्योंकि रिस्क ले रहे हैं लोग उनको पैसे दे के। सो बेसिकली ये कंपनी उस टाइम की पाकिस्तान थी। सो, उसकी वजह से और पिटा इनका ये स्टॉक। को कहानी सुन के रोना आ रहा होगा, बट मैं अभी भी बता रहा हूँ पिक्चर ख़त्म नहीं हुई है। इसके बाद कॉर्पोरेट गवर्नेंस पे इशू थे, फिर उसके बाद प्रमोटर की तरफ से इशू थे और इतने मोटे इंटरेस्ट रेट पे इन्होंने जो लोन लिया था उसको पे भी करना था, तो वो भी प्रॉब्लम थी, तो उसकी वजह से और पिटा इनका स्टॉक। सो गाइज, जो इतनी बड़ी लंबी मूवी चली वो ये इस चार्ट पे दिख गई आपको कि इतना सब कुछ हो गया, जो होना था हो गया ही इस चार्ट पे यहाँ पे। तो यहाँ से हम पिक्चर ख़त्म करते हैं। अब मुझे लगता है कि ये बॉटम पे पहुँच गया है, इससे नीचे नहीं जाने का ये, क्योंकि बहुत टाइम से ये इसी जोन में अटका हुआ है। तो मुझे लगता है कि इस टाइम ये बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी है। आगे बात करने से पहले मैं पहले ही बता दूं, ये बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है, जो मैं मार्केट में कर रहा हूं वो मैं बता रहा हूं। ये स्टॉक मैंने लेना स्टार्ट कर दिया है 210 से। अब बात कर लेते हैं यहाँ से ये स्टॉक मुझे क्यों लगता है कि रॉकेट होने वाला है। सो गाइज, मैं तीन रीज़न बताऊंगा कि क्यों मुझे लगता है ये रॉकेट होने वाला है। जो पहला रीज़न है वो है कि रियल एस्टेट साइकिल में चलता है। सिक्स टू सेवन ईयर ये बिल्कुल डाउन बॉटम जाएगा, उसके बाद एकदम से रॉकेट होगा, ऊपर तक जाएगा। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, इस चार्ट में आप खुद देख सकते हो, इंडियन इकोनॉमी के बारे में बताया गया है कि कैसे रियल एस्टेट चला है। ये भी चार्ट सजेस्ट कर रहा है 2022 में रियल एस्टेट सेक्टर बूम करने वाला है, रिकवर करने वाला है। और अगर आप न्यूज़ उठा के देखो तो लास्ट सेवन ईयर रियल एस्टेट के लिए बहुत बुरे रहे हैं और अब टाइम है रिकवर होने का। दूसरा main point, clean up in management. मैंने पहले ही बताया है आपको थोड़ी देर पहले कि मैनेजमेंट में प्रॉब्लम थी, तो वहाँ पे अब क्लीन अप हो रहा है। और प्रमोटर ने 11.76% अपने स्टॉक्स ऑफलोड किए हैं। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि 11.6% इक्विटी सोल्ड कर दिए, ये तो ख़राब बात है। आप लोगों को रीज़न अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। इन लोगों पे प्रेशर था कि क्लीन अप करना है इन्हें मैनेजमेंट पे, तो ये प्रेशर अच्छा था जिसकी वजह से इन्होंने ये किया। ये एक प्राइवेट कंपनी है और प्राइवेट कंपनी में होता क्या है कि in order to raise money equity selling happened. तो इनके पीछे एक अच्छा इंटेंट था ये इक्विटी सेल करने का, कोई ख़राब रीज़न नहीं है, तो बहुत बढ़िया बात है ये। क्योंकि प्राइवेट कंपनी में होता क्या है कि अगर तुम पे कंपनी संभाली नहीं जाती तो कोई और बंदे को बुलाने के लिए आपको इक्विटी सेल करनी होती है कि वो आपकी कंपनी और अच्छी तरीके से मैनेज कर पाए। अब इक्विटी किसी एरे गहरे ने नहीं खरीदी है, मॉर्गन स्टैनली और अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी। तो एक ये और अच्छी बात है। कई लोगों मोस्ट इम्पोर्टेंट रीज़न जान लेते हैं मुझे क्यों लगता है कि स्टॉक रॉकेट होगा। तो चुपचाप से जाओ और इनके देखो कैश फ्लो पॉजिटिव हो गए हैं जैसे जेपी पावर के हुए थे। इनके फाइनेंस देखोगे वो नेगेटिव हैं, बट वो मनी ये डेप्थ खत्म कर रहे हैं, कम कर रहे हैं। तो ये एक अच्छा साइन है, कंपनी अपने जो डेप्थ है वो बहुत जल्दी ख़त्म करना चाह रही है। ये लोग भी मोटा भाई की तरह जैसे चल रहे हैं, जैसे रिलायंस में हुआ था, मोटा भाई ने पूरा रिलायंस के डेप्थ फ्री कर दी, और ये भी मुझे बहुत अच्छा साइन दिख रहा है। और भाई लोगों, जितना बुरा होना चाहिए था इस कंपनी के साथ हो गया, जो मुझे लगता है अब अच्छे दिन आ गए। अब मैं ये नहीं कह रहा कि स्टॉक प्राइस फॉल नहीं होगा, बट मुझे लगता है कि होना नहीं चाहिए। और अब मुझे कोई एक भी रीज़न नहीं दिख रहा है इस स्टॉक को नीचे जाने के लिए। अगर 15-20% नीचे भी गया ये स्टॉक तो जैसे मैं बाय करता हूँ 30%, 30%, then 40%, मुझे लग रहा है कि अच्छे अमाउंट में मुझे ये स्टॉक मिल जाएगा और स्टॉप लॉस रखूँगा मैं 160। एनीवेज मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि बल्क बाय करो आप, तो वो गलत रहेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए हैव अ ब्यूटीफुल डे।